जो पहला सत्र हुआ था उसके आखिर में एक संसत्र ने एक बहुती गर्मापुर्ण फैसला लिया था और वो फैसला था नारी शक्ति बंदन अधिनियम और उसके बाद 26 जन्वरी को भी हमने देखा किस प्रकार से देश ने कर्तव्य पत पर नारी शक्ति के सामर्थ को नारी शक्ति के शावरिय को नारी शक्ति के संकल्प की शक्ति को अनुभव किया और आज बजेट सत्र का आरंब हो रहा है तब राश्पति द्रवपुदी मुर्मुजी का मारदर्शन और कल निर्मला सितारामंजी के द्वारा इंट्रिम बजेट एक प्रकार से ये नारी शक्ति के साक्षातकार का परवा है साथियों मैं आशा करता हूँ कि गत दस वर्ष में जिसको जो रास्ता सुजा उस प्रकार से संसद में सबने अपना अपना कार्य किया कि लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि जिनको आदतन हुर्दन करने का स्वभाव बन गया है जो आदतम लोकतांत्रिक मुल्यों का चीरहरण करते हैं ऐसे सभी मान्य संसद आज जब आखरी सत्र में मिल रहे हैं तब जरूर आत्मन निरिक्षण करेंगे कि दस साल में उन्होंने क्यों किया अपने संसदी ख्षेत्र में भी सो लोगों को पूछ ले किसी को याद नहीं होगा किसी को नगम भी पता नहीं होगा जिनोंने इतना हुरदंग हो अल्ला किया होगा लेकिन विरोद का स्वर्थ तीखां क्यों नहों आलोचना तीखी से तीखी क्यों नहों लेकिन जिसने सदन में उत्तम विचारों से सदन को राभानमित किया होगा उनको बहुत बड़ा वर्ग आज भी याद करता होगा आने वाले दिनों में भी जब सदन की चर्चाएं कोई देखेगा तो उनका एक एक शब्द इतिहास की तवारीख बन करके उजागर होगा और इसलिए जिनोंने भले विरोत्ता किया होगा लेकिन बुद्धी प्रतिभाः का दर्शन कराया होगा देश के सामान ने मानवी के हीतों का कंसं दिखाया होगा हमारे खिलाब तीखे से तीखी प्रतिकिया की होगी उसके बावजुद भी मैं आवश्य मानता हूं कि देश का एक बहुत बड़ा वर्क लोगतंत्र पेमी सबी लोग इस व्यहवार की सराना करते होंगे लेकिन जिनोंने सिर्फ और सिर्फ नकारात्वक्ता हुर्दंग शरारत्पुन वहवार ये जो किया होगा उनको शायदी को याद करे लेकिन अब ये बजेट 17 आउसर है पश्चाताप का भी आउसर है कुछ अच्छे फुट्प्रिम छोड़ने का भी आउसर है तो मैं ऐसी सभी मान्य साउसदों से आगर करूंगा कि आप इस अउसर को जाने मत दीजिए उत्तम से उत्तम परफॉर्म कीजिए देश हित में उत्तम से उत्तम अपने विचारों का लाप सदन को दें और देश को भी उत्साव और उमंग से भर दें मुझे भी स्वास हैं आप तो जानते ही हैं कि जब चुनाव का समय निकट होता है तब आम तोर पर पूर्ण बजट नहीं रखा जाता है हम भी उसी परंपरा का निर्भा करते हुए पूर्ण बजट नई सरकार बनने के बाद आपके समक्ष लेकर के आएंगे इस बार एक दिशान निर्वेशक बाते लेकर के देश की वित्न मंत्री निर्भाला जी हम सब के सामरे कल अपना बजट पेश करने वाली है सात्यों मुझे विश्वास है कि देश नित्य प्रग्यति की नई नई उचाईयों को पार करता हुआ आगे बढ़ रहा है सर्वस परसी विकास हो रहा है सर्वांगिन विकास हो रहा है सर्वस समावेशक विकास हो रहा है यह यात्रा जनता जनारदन के आशिरवात से दिरंतर वनी रहेगी इसी विश्वास के साथ फिर आप सभी को मेरा राम राम